हेलो दोस्तों, आज अगेन हम एक शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, जिसकी बातें मैंने इस शेयर में काफ़ी, इस प्लेटफॉर्म पे काफ़ी बार करी है, ISMT Limited. आज आप देख पा रहे होगे लगभग 20% का एक अपर सर्किट इस शेयर पे लगा है। एक सौ अट्ठाईस रुपये का इस शेयर का प्राइस चलता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, शेयर की जर्नी क्या हो सकती है, आगे क्या इसी तरीके का परफॉर्म कर सकता है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले हम बातें करें, सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि यहाँ पर देखिए ISMT से रिलेटेड क्या हमने पहले वीडियो बनाई है, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा best opportunity of three X return, है ना। नौ महीने पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी, ग्यारह महीने पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी, तो हमने डेढ़ सौ रुपये का TARGET दिया था, पिछहत्तर रुपये पे उस टाइम शेयर चल रहा था। फिर सतहत्तर रुपये पे जब शेयर चल रहा था आठ महीने पहले, तब भी वीडियो बनाई थी, है ना। तो हमने यहाँ पर ISMT से रिलेटेड काफ़ी बार वीडियो बनाई है, ये आपका रहा सबूत। ठीक है, अब बात करते हैं ISMT, ISMT है क्या और किस तरीके से परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, क्या फंडामेंटल टेक्निकल कह रहे हैं, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। और सीखने का तरीका क्या है, सीखने का तरीका है वीडियोज जाके देखना। वीडियो जाके देखेंगे काफ़ी सारी क्वेरीज आपकी सॉल्व होगी, बट स्टिल आठ मिनट के वीडियो में मैं खुद जानता हूँ कि इतनी सारी चीज़ें नहीं बताई जाती, बट तो उसके लिए सॉल्यूशन ये है कि आप हमारा course basic to advance technical fundamental research और क्यों शेयर भागता है, क्यों गिरता है, ये क्यों के जवाब आपको मिलते हुए नजर आएंगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबर को सेव कर लीजिए, कोर्स की जानकारी लीजिए। ठीक है, और पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जा रहा है। एक बार कोर्स कंप्लीट किया, आप पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल छः महीने से एक साल का एक्सपीरियंस लीजिएगा। इसके अलावा साथ में अगर काम भी करना है और ऐसी चीज़ों को पकड़ना चाहते हो अच्छे प्लेस पे, तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करिए, है ना। अच्छा खासा पैसा आपका बनता हुआ नजर आ, आ सकता है। We I am the N I S M certified research analyst, ठीक है, जो आप हमारे साथ काम करके देख सकते हैं। ISMT की अगर हम बात करें तो ISMT है क्या, ठीक है, क्या शेयर है, वो उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो देखिए तीन हज़ार आठ सौ तैंतालीस करोड़ रुपए की कंपनी है, स्मॉल कैप है। स्मॉल कैप की बात करूं तो दो चीज़ याद रखिएगा। सबसे पहले I am Smallcap Investor हमारे चैनल का नाम है। दूसरा ISMT की अगर बात करूं तो ISMT जैसे स्मॉल कैप है तो स्मॉल कैप में रिस्क रहता है, तो जब शेयर भागता है तो सब बहुत अच्छा नजर आता है, बस शेयर जब गिरता है तो याद रखिए उसी तरह के गिरता भी है। तो इसलिए सही टाइम पे लेके सही टाइम पे बेचना वो एक बहुत ज़रूरी बात है, उस चीज़ को हमेशा दिमाग में रखिएगा। बीस का पी है, इंडस्ट्री का पी बाईस का है, तो सस्ता नजर आता है और स्टिल पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, मैं हमेशा कहता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है, डेट फ्री शेयर है, है ना, कि प्लेजिंग ना के बराबर है और 57.1% के आसपास का gross profit margin last quarter का दिखाई देता है। फेस वैल्यू पाँच के आसपास की है, 39% का कंपनी के पास डिविडेंड भी है, ठीक है ना, डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार्ट पैटर्न अब बात करते हैं ISMT करता क्या है, तो यहाँ देखिए ये mainly engage in the manufacturing of seamless tube and engineering steels. तो ये कंपनी इस तरीके के प्रोडक्ट्स बनाती हुई नजर आती है जो कि seamless tubes and engineering steel से रिलेटेड यहाँ पर प्रोडक्ट है। इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए, आपको सारी की सारी चीज़ें पता चलती हुई नजर आएगी कि ये कंपनी एग्जैक्टली किस कंपनी के लिए किस आ, किस तरीके के सेगमेंट को यहाँ पर कैटर करती हुई नजर आती है। सब कुछ आपको यहाँ पर पता चलता हुआ नजर आ जाएगा। प्रोडक्ट्स एंड सर्विस में जाइए तो आपको समझ में आ जाएगा कंपनी के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए कंपनी के रिजल्ट भी आए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म कर रही थी। अभी यहाँ पर देखेंगे तो कंपनी ईयरली क्वार्टरली बेस पे सेल्स कंपनी की कम होती हुई नजर आई है, ठीक है ना। और हमेशा ही कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी, वो भी एक बात है। तो जब अच्छा परफॉर्म कंपनी कर रही थी तब भी शेयर नहीं चला था, बट अब ठीक ठाक अच्छा परफॉर्म किया है, ऐसा नहीं कहूँगा बेकार परफॉर्म किया है, बट स्टिल कंपनी ने उस तरीके से परफॉर्म नहीं किया जैसे पहले किया था। और स्टिल यहाँ पर आप देखेंगे अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया। तो याद रखिएगा कोई भी चीज़ अगर आप रिजल्ट के बेस पे लेते हो तो रिजल्ट के बेस पे चीज़ें चीज़ें काम नहीं करती, आपको हमेशा अलग तरीके से यहाँ पर सोचना होगा, समझना होगा और तरीके से काम यहाँ पर करना होगा। इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। अब यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए सेल्स कम होती नजर आई, कंपनी का क्वार्टरली प्रॉफिट कम होता हुआ नजर आया, लगातार गिर रहा है। और ईयरली बेस पे यहाँ पर बात करें तो बढ़ बढ़ रहा है, मार्जिन बढ़ते हुए नजर आए, कंपनी का ईपीएस ईयरली बेस पे बढ़ता हुआ नजर आया। और यहाँ पर देखेंगे प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर ईयरली बेस पे यहाँ पर देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि सोलह सो धीरे धीरे कंपनी ग्रेजुअली बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। और याद रखिएगा एक आध क्वार्टर के परफॉर्मेंस कम होने से शेयर पे इफेक्ट नहीं पड़ता, हमेशा आपको एक डेढ़ साल दो साल देख के देखना चाहिए ताकि चीज़ें किस तरीके से काम करती है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं। बोरोइंग इस क्वार्टर में इस साल में थोड़ी सी बढ़ी हुई है, बट स्टिल यहाँ पर आप देखेंगे 2000 करोड़ से यहाँ पर कम होती हुई नजर आई है। इसी चीज़ का इफेक्ट यहाँ पर आपको पड़ रहा है कि कंपनी जो कभी घाटे में थी वो यहाँ पर आप प्रॉफिट में दिखाई देती है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे तो वर्किंग प्रोग्रेस में दो सौ इकसठ करोड़ रुपए अभी लगते हुए नजर आए हैं, जिसका फायदा आगे इस कंपनी को होता हुआ नजर आएगा। कैश की बात करें, छोटा मोटा कैश भी है कंपनी के पास। ट्रेड रिसीवेबल की बात करें तो कंपनी का 312 करोड़ का ट्रेड रिसीवेबल हुआ है इस बार। और यहाँ पर आप देखेंगे कैश तो कंपनी के अच्छा खासा कैश फ्लोज नजर आते हैं। 75% के शेयर जो कि प्रमोटर्स का जो सेबी का रूल है वो यहाँ पर बनते हुए नजर आते हैं। एफ आईज, डी आईज और यहाँ पर गवर्नमेंट ना के बराबर है, बट पब्लिक 25% के आसपास ही होल्डिंग रखती है। और उसमें भी आप देखेंगे तो काफ़ी लोग इवन मुकुल महावीर अग्रवाल सर भी धीरे धीरे अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर से रिलेटेड अगर कुछ बड़ी यहाँ पर डील हुई है तो वो आपको यहाँ पर पता चल जाएगी। बाकी हम चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले चार्ट पे आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, आप वीडियो जाके देखनी है और यहाँ पर इन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो तो यहाँ पर करिए, आपको फायदा होगा। और साथ में काम करना है तो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी दूसरी बात, ISMT को लेने से पहले मैं आपको डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, ठीक है ना। जो लोग हमारे साथ काम करते हैं उनके पास ये शेयर 75 है ना रुपीज़ से पड़ा हुआ है, ठीक है ना, और हमने एवरेज भी किया है, तो इसलिए मेरे कहने पर या किसी और के कहने पर बाइंग सेलिंग नहीं करनी है, ठीक है ना। आप हो सकता है कि हम यहाँ पर बेच के भी निकल जाएं और हम हो सकता है कि यहाँ से हम रखे भी, और कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए मेरे को फॉलो नहीं करना, किसी और को फॉलो नहीं करना, अपने दिमाग से काम करना है आपको, है ना। और इसलिए आपको यहाँ पर चीज़ों को आ, समझना है, फंडामेंटल को समझना है, जो कि मैंने आपको बहुत क्लियरली बताया भी है, अच्छे तरीके से खुल के यहाँ पर बताया। अब बात करते हैं चार्ट की, तो आज देखिए 20% का अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया, शेयर धीरे धीरे ग्रेजुअली ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया, है ना, और 20% का अपर सर्किट एक साथ ही लगाता हुआ दिखाई दिया। टारगेट मुझे क्या नजर आते हैं, मुझे टारगेट नजर आते हैं ये, ठीक है ना, जो कि मल्टी ईयर ब्रेकआउट के आसपास शेयर जाता हुआ दिखाई देता है। 139 के आसपास एक रेजिस्टेंस नजर आता है, ठीक है ना। हो सकता है यहाँ से चीजें नीचे जाए, बट ये भी बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से सीधे और भी तेज भागता हुआ नजर आए शेयर, और भागते भागते ये शेयर शायद 200-300 को भी क्रॉस कर सकता है, ठीक है ना। तो कुछ नहीं कहा जा सकता इस पर अभी इस पर्टिकुलर पीरियड में, बट स्टिल एक रेजिस्टेंस नजर आता है 139, और अगर ये शेयर नीचे मिलता है कभी, है ना, दोबारा 100 रुपये के आसपास, तो यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है ग्रैब करने की। क्यों? क्योंकि शेयर बहुत बेहतरीन है और यहाँ पर जो पैसे यहाँ पर खर्च हुए ना, वो पैसे कभी खर्च नहीं हुए, जिसका फ़ायदा इस कंपनी को आगे चल के होता हुआ नजर आएगा। तो थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। बाकी और टारगेट की अगर हम बात करें तो मैं थोड़ा सा मंथली चार्ट पे जाता हूँ और मंथली चार्ट पे अगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये शेयर कितना यहाँ पर भागता हुआ नजर आ सकता है, और अगर कोई लंबा चौड़ा टाइम देता हुआ नजर आए तो यहाँ पर देखिए 2020 से किसी ने लिया होगा ना, 4700% के रिटर्न बनते हुए नजर आए, मतलब 4 साल में 4700% के return, mind blowing result return कहा जाता है इन्हें। तो दो सौ अठहत्तर रुपये के आसपास का मेरा यहाँ पर टारगेट आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आप इस तरीके से यहाँ पर टारगेट भी निकाल सकते हैं। बट स्टिल याद रखिएगा, एक साथ ना भाग के धीरे धीरे भाग सकता है, अलग अलग तरीके से परफॉर्म कर सकता है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन आपको है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को ध्यान से यहाँ पर पढ़ना है, सीखना है, समझना है। कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, कोर्स को ज्वाइन करिए, साथ में काम करना है, नंबरों को नोट कर लीजिए, कॉल मैसेज व्हाट्सअप करिए। Thank you so much, God bless.